ब्रेक के बाद आपका स्वागत है। ब्रेक से पहले छह राशियों की बात की, अब जान लेते हैं तुला, वृश्चिक और धनु के बारे में।
तुला राशि वाले जो हमारे दर्शक हैं, आज के दिन के फैसले जो हैं, आपको जो भी इम्पोर्टेंट डिसीजन है वो इमोशंस में आके मत लीजिएगा। थोड़ा सा you have to be practical today, practical होकर डिसीजन लीजिएगा। व्यापार में लेन देन सावधानी से करिएगा। आज के दिन की सफलता के लिए अपने माता पिता की पसंद की कुछ मिठाई अपने माता पिता को अवश्य खिलाइएगा। अगली जो राशि है वो है वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि वाले जो हमारे दर्शक हैं, आज यदि आपको डिसीजन लेना चाह रहे हैं तो इस बात को सोचिएगा कि तत्कालिक लाभ के बारे में नहीं हो, future में कौन सा विकल्प, कौन सा मार्ग आपके लिए ज़्यादा कारगर साबित हो सकता है, उसके ऊपर ध्यान दीजिएगा। बेहतर रहेगा कि आप अपनी योजनाओं में ज़्यादा से ज़्यादा महत्व भविष्य को दें, न कि वर्तमान को। आज के दिन की सफलता के लिए गणेश मंदिर में लड्डुओं का भोग अवश्य लगाइएगा। अगली जो राशि वो है धनु राशि। धनु राशि वाले जो हमारे दर्शक हैं, आज कार्य क्षेत्र में कुछ बदलाव हो सकता है जो कि आपके भले के लिए होगा। उस बदलाव से घबराइएगा मत, व्यापार अच्छा चलेगा। आज के दिन की सफलता के लिए गणेश जी को जल का अर्घ प्रदान करके दिन की शुरुआत कीजिएगा, दिन अच्छा गुजरेगा आपका।
पंडित जी यहाँ पर हम एक कॉल लेना चाहेंगे। सुमन जुड़ गई है चिड़ावा से, ये अपनी बेटी लावण्या के बारे में जानना चाहते हैं। इनके जन्म की तारीख है तेईस पांच दो हजार नौ और जन्म का समय है पांच बजकर पच्चीस मिनट शाम का। जी सुमन जी, अपना सवाल पूछिए पंडित जी से।
पंडित नमस्ते।
नमस्ते, जय श्री कृष्णा। बेटा,
पंडित जी मैं ये पूछना चाहती हूँ, मेरी बेटी है ना, <clears throat> अपने भविष्य में इसका भविष्य कैसा रहेगा?
आपकी बेटी है ना बेटा, तो अब भविष्य अच्छा ही रहेगा, क्यों चिंता करते हो?
हाँ जी सर।
बच्चों, इतने छोटे बच्चों के भविष्य की चिंता मत किया करो। दो तीन चीजें हैं बेटा, आप समझ लीजिए। नाम क्या रखा है इसका? चलिए, भरणी नक्षत्र का इसका बच्चे का जन्म है और ल पे ही नाम रखा है आपने, बहुत अच्छा नाम रखा है। और इस बच्चे की जन्म kundli में जो सबसे अच्छी इंपॉर्टेंट चीज़ है, शुक्र जन्म kundli में उच्च का होके बैठा है, सूर्य बुध बुध आदित्य योग इसकी जन्म kundli में बना हुआ है। सारे ग्रह जो है ये इस बच्ची के ग्रह बहुत अच्छे हैं। एजुकेशन में, मैनेजमेंट की लाइन में, टेक्निकल लाइन में बच्ची बहुत आगे जा सकती है। पिता के लिए, माँ के लिए, सबके लिए बच्ची बहुत भाग्यशाली है। इसका खुद का दाम्पत्य जीवन भी बहुत अच्छा रहेगा, चूँकि शुक्र इसकी जन्म kundli में उच्च का होकर बैठा है। एक विशेष बात, इसका बुध जो है वो अस्त है, तो आपको क्या करना है, तो हरे कपड़े इसको खूब पहनाने हैं, हरी सब्जियां भी खिलानी है, हरे कपड़े भी खूब पहनाने हैं। साल में एक बार इसके वजन के बराबर गुड़ का दान करना है। बाकी इसकी जन्म kundli बहुत अच्छी है और आपको परेशान होने की आवश्यकता नहीं। चांदी का चंद्रमा गले के अंदर आप सोमवार के दिन इसके गले में डाल दीजिए, बाकी सब कुछ अच्छा है।
पंडित जी अब आगे बढ़ेंगे और जानेंगे मकर, कुंभ और मीन राशि के बारे में आज क्या करें समय को बेहतर बनाने के लिए।
मकर राशि वाले जो हमारे दर्शक हैं, आज किस्मत से पूरा होता हुआ काम आपको कुछ खुशियां देता हुआ जाएगा। कुछ नया करने की प्लानिंग कीजिएगा, क्योंकि आज तकदीर आपके साथ है, किस्मत आपके साथ है। नौकरी व्यापार के क्षेत्र में सफलता प्राप्त होगी। आज के दिन की सफलता के लिए चींटियों को आटा अवश्य खिलाइएगा। अगली जो राशि वह है कुंभ राशि। कुंभ राशि वाले जो हमारे दर्शक हैं, आज जो इंपॉर्टेंट डिसीजंस हैं वो आप सारे तथ्यों पे आधारित होने चाहिए। विकल्पों पर अच्छी तरीके से विचार करने के बाद ही आज आपको इंपॉर्टेंट डिसीजन करने हैं। कल्पनाओं में अपना समय नहीं गंवाना और सामने आ रहे अवसरों का सदुपयोग आज आपको करना है। आज के दिन की सफलता के लिए गौ माता को हरा पालक खिलाकर दिन की शुरुआत कीजिएगा, दिन अच्छा गुजरेगा। अंतिम जो राशि वह है मीन राशि। मीन राशि वाले जो हमारे दर्शक हैं, आपके लिए आज का दिन नए अवसर लेकर आ रहा है। उन अवसर को पहचानिए। क्रोध, उत्तेजना आज आपके दुश्मन है, इन्हें काबू में रखें। आज के दिन की सफलता के लिए किसी गरीब कन्या को मीठा पराठा अवश्य खिलाइएगा, पूरा दिन अच्छा गुजरेगा।
पंडित जी से good luck tips ले लेते हैं आज का।
देखिए, चिंता दुख का ही ऐसा रूप है जिससे तकरीबन हर इंसान हर रोज किसी न किसी तरीके से दो चार होता ही रहता है। मुझे ये चिंता है, मुझे फला चिंता है, ढीका चिंता है। जो चिंता है वो तन के साथ साथ में मन और व्यवहार में भी बुरे बदलाव लाती है। आज आपको कोई फिक्र हो रही है, कोई चिंता हो रही है, तो आपका मूड बड़ा खराब रहेगा, पूरा दिन आपका खराब हो जाएगा। यही कारण है कि चिंता को दूर रखने के लिए जरूरतों, अपेक्षा या उम्मीदों पर काबू रखना बेहतर उपाय है। चिंता और चिता, ज्यादा चिंता में रहोगे तो चिता पे चले जाओगे। सिर्फ बिंदी का फर्क है, चिंता और चिता। तो चिंता रखना छोड़ दो। अशांति और चिंता से बचने के लिए धार्मिक उपायों की बात होती है। तो शास्त्रों में भगवान श्री गणेश जी को चिंता हरण देवता के रूप में पूजनीय माना गया है। आपकी समस्त चिंताओं को हरने वाले भगवान गणपति। तो आज बुधवार का दिन है, श्री गणेश पूजा का दिन है। तो गणेश पूजा का बेचैनी और व्यग्रता और कष्टों से निजात पाने के लिए विशेष महत्व है बुधवार के दिन का।
शास्त्रों में इस दिन एक ऐसे गणेश मंत्र का स्मरण शुभ माना गया है जो आस्था और श्रद्धा से बोलने पर मन को भरोसा और हौसला देकर हर चिंता का अंत करता है। तो आज मैं आपको एक चिंता हरण मंत्र के बारे में बता रहा हूँ। उससे पहले अभी कुछ दिन पहले मैंने आपको तीन संकल्पों के बारे में भी बताया था। यदि आप चाहते हैं कि आपके दिन सौ फीसदी शुरू हो तो उसमें एक संकल्प ये था कि आप हमेशा अपने बारे में सकारात्मक सोचेंगे, दूसरों के बारे में भी सकारात्मक सोचेंगे। आपकी सोच जो है वही आपके दिन को अच्छा बनाती, बुरा बनाती। सुबह उठते ही आप पॉजिटिव अप्रोच रखिए, पॉजिटिव सोच रखिए, देखिए पूरा दिन अच्छा गुजरेगा। और सुबह उठते ही नकारात्मक नेगेटिव सोच रहे हैं तो दिन भर कहीं ना कहीं लठ तो आप बजाएंगे ही बजाएंगे। तो you have to be very positive. तो आइए जानते हैं चिंता हरण मंत्र के बारे में। सुबह स्नान करके भगवान श्री गणेश जी की आराधना घर या देवालय में करें। श्री गणेश जी की पूजा में चंदन, अक्षत, पीले पुष्प, अबीर, गुलाल, दुर्वा, सिंदूर इत्यादि चढ़ाएं। यथाशक्ति मोदक यानी लड्डुओं का भोग लगाएं। अभी तो गणोत्सव चल रहा है, जहां गणपति विराजमान है वहां जाके आप पूजा कर सकते हैं। पूजा के बाद इस चिंता या शोक हरने वाले श्री गणेश मंत्र की यथाशक्ति आपको जाप करना है। या किसी भी परेशानी के जब आप आप पड़े हुए हो परेशानी में, उस समय इस गणेश मंत्र का स्मरण मन ही मन में उसको जाप करें। लिख लीजिए, आपकी टीवी स्क्रीन पे मंत्र आ रहा है। बड़ा ही चमत्कारिक, दुर्लभ और देखा वाला मंत्र है जिससे कि हमने बड़े ही शुभ परिणाम प्राप्त किए। ओम नमो विघ्न हराय गंग गणपतये नमः। पुनः सुनिए, ओम नमो विघ्न हराय गंग गणपतये नमः। मंत्र स्मरण व पूजा करके भगवान गणेश जी की आरती करें। आरती और प्रसाद ग्रहण करें, दूसरे लोगों को भी दें। निश्चित तौर पे इस मंत्र से आपकी जो चिंता है वो खत्म होगी और आपके सारे कष्टों से आपको मुक्ति मिलेगी।
बहुत बहुत शुक्रिया पंडित जी हमसे जुड़ने के लिए।
आप सभी का आज का दिन मंगलमय हो, शुभ हो। जय श्री कृष्णा, जय माता की, जय श्री।
तो दर्शकों, हम आशा करते हैं कि आपका हमारा ये प्रोग्राम आपको काफी पसंद आया होगा। पंडित जी हमारे सभी सवालों का जवाब देने के लिए शुक्रिया। अगर हम आप भी अपनी किसी समस्या का समाधान चाहते हैं तो आप भी हमें कॉल कर सकते हैं। हमारी ईमेल आईडी है good luck tips at the rate first India news dot com. कल फिर मिलेंगे, तब तक खुश रहिए और अपना ख्याल रखिए। नमस्कार।